कैसे हो दोस्तों, उमीद हैं सभी लोग ठीक होंगे आज हमारे पास है Infinix Note 12 Turbo आज इस वीडियो में इस फोन का वाटा टेस्ट करूंगा और मैं आप लोगों को बताऊंगा एफोन वाटा रेजिस्टेंस है के नहीं वाटा टेस्ट करने से पहले इस फोन का कुछ टेस्ट कर लेते हैं सबसे पहले कैमेरा ओपन करते हैं कैमेरा में कुछ कैमेरा संपल खिचेंगे और एक सेलफी कैमेरा संपल भी हम लोग यहाँ पे खिच लेंगे और अगर मैं आप लोगों को इसका camera sample दिखाऊ ना तो camera sample इसका बढ़िया है camera sample में कोई भी problem नहीं है यहाँ पर देख लीजिए जब अरदस्ट camera sample है तो camera में कुछ भी problem नहीं है चलो यहाँ पर speaker test कर लेते हैं यहाँ पर dual speaker दिया है जिसके बज़े से जो sound है ना वो काफी loud है चलो यहाँ पर fingerprint sensor को भी test कर लेते हैं यहाँ पर tab open बहुत ही fast है face unlock भी बढ़िया है बहुत जल्दी जल्दी यहाँ पर open हो रहा है आप लोग यहाँ पर देख लीजिए और display में भी कोई भी problem नहीं है डिस्पले काफी अच्छी तरीके से यहाँ पर work कर रहा है charging test, headphone jack test यह सब कुछ मैं water test के बाद ही बताऊंगा phone को हम लोग यहाँ पर रख देते हैं और इसके उपर हम लोग पानी को गिराएंगे 1,2,3 और water test करने में मुझे बहुत मज़ा आता है चलो यहाँ पर stop watch को start कर देते हैं एक मिनिट तक हम लोग यहाँ पर water test करेंगे और आप लोग ना एक घर में try मत करना वरना आपके phone damage हो सकता है मैं सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए एफ वीडियो बना रहूं कि अगर आपके phone पानी में गिर जाए या बारिस में भीग जाए आपके phone टिकेगा के नहीं बस ओ दिखाना मेरा काम है आदर्स कुछ भी नहीं है तो आप लोग test मत करना वरना अगर आपके phone damage हो जाए ना तो इतना पैसा लुकसान हो सकता है मेरा लुकसान हो जाए कोई बात नहीं लेकिन आप लोगों का पैसा लुकसा नहीं होना चाहिए खेर यहाँ पे देख लिए bubbles बगरा आ रहा है मतलब phone के अंदर भर भर के पानी जा रहा है तो चलो phone को हम लोग यहाँ पे पलट देंगे और display यहाँ पे देख लिए काम नहीं कर रहा है जरूर कर देना दोस्तों मुझे भी motivation मिलता है ऐसे फेडियो बनाने के लिए और यहाँ पे देख लिजिए लगवक एक मिनिट होचुका है और phone को पानी से बाहर निकालेंगे अच्छी तरीके से ना सेख बेगरा कर लिजिए अगर आपके phone पानी में गिर जाता है या बारिस में भीग जाता है तो सबसे पहले अच्छी तरीके से सेख कर लिजिए क्योंकि headphone jack और charging board के अंदर पानी बेगरा जा सकता है और उपर की तरफ भी कुछ पोड है water test के बाद आप लोग 24 hours के लिए ना phone को switch off करके रख देना मैं सिर्फ दिखाने के लिए यहाँ पर on करके रखा हूँ चलो यहाँ पर camera open करते हैं यहाँ पर एक selfie camera sample कीचेंगे और यहाँ पर एक back camera sample कीचेंगे अगर मैं आप लोगोंको camera sample दिखा हूँ face unlock थोड़ा सा ट्राइकल लेते हैं face unlock भी मक्खन की दरा काम कर रहे कुछ भी problem नहीं है और back send में अगर मैं आप लोगोंको दिखा हूँ तो camera lens के अंदर पानी भी नहीं किया है क्योंकि बहुत सारे phone में camera lens के अंदर पानी बेगरा चला जाता है अभी चलो यहाँ पर speaker test करते है speaker कितना अच्छा है speaker में तो कोई भी problem नहीं है और यहाँ पर हम लोग headphone jack test भी कर लेंगे कि headphone के अंदर आवाज आ रहा है कि नहीं तो headphone के अंदर भी sound आ रहा है तो headphone jack में कोछ भी problem नहीं है अभी हम लोग charging test करके देखेंगे कि charge भेगरा हो रहा है कि नहीं तो चलो charge में यहाँ पर लगा देते हैं हम लोग और यहाँ पर देखिए charge हो रहा है और एक बार मैं आप logo को test करके दिखा देता हूँ यहाँ पर charge हो रहा है charging में कुछ भी problem नहीं है जबड दस्त इसका चार्जिंग यही में सन भी है डिस्पले भी देख लीजिए काफी अच्छी तरीके से काम कर रहा है ऐसा नहीं है कि डिस्पले लैक कर रहा है या डिस्पले टार्ज नहीं हो रहा है ऐसा कुछ भी नहीं है डिस्पले भी काफी अच्छी तरीके से काम कर रहा है वाटर टेस्ट में एफोन तो सर्फवाइब कर गया है तो इतना ज़्यादा रिस्क लेकर एफीडियो अब लोगों के लिए बनाया हूँ इसी बात में लाइक तो बनता है अगर एफीडियो अच्छा लगा हमारे वेडियो बनने का स्टाइल अच्छा लगा तो सस्क्राइब जरूर कर रहा है मिलते हैं अगले एक फ्रेज वेडियो में